नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhand Bharat TV. आज बात करेंगे नोएडा की कुछ मुख्य खबरों का। ग्रेटर नोएडा वेस्ट की सोसाइटी में चल रही बिल्डरों की मनमानी की खबरें लगातार सामने आती जा रही हैं। ऐसी ही खबर अजनारा होम से भी आ रही है, जहां सोसाइटी में रह रहे लोगों ने बिल्डर की मनमानी हरकतों के खिलाफ जमकर हंगामा किया और कहा कि बिल्डर अवैध कियोस्क लगाकर बिजली और पानी का दुरुपयोग कर रहे हैं, ओपन एरिया का अतिक्रमण कर रहे हैं, साथ ही आसपास और बेसमेंट में गंदगी फैला रहे हैं और वहां के लोगों को लगातार पार्किंग की समस्या भी झेलनी पड़ रही है। सोसाइटी के लोगों ने यह कहा कि इसमें 2000 परिवार रहते हैं, 30 से ज़्यादा दुकानें हैं, लेकिन इनकी सफाई करने वाले 30 लोग भी नहीं हैं। कई बार इसकी शिकायत मेंटेनेंस के साथ ही विकास प्राधिकरण के स्वास्थ्य विभाग से की गई, लेकिन अभी तक कोई कार्यवाही नहीं हुई है, जिससे निवासी काफ़ी आक्रोशित हैं। वहीं दूसरी खबर भी नोएडा से ही है। नोएडा की खबरें इन दिनों काफ़ी सुर्खियां बटोर रही हैं, एक के बाद एक लगातार खबरें सामने आ रही हैं। इसी बीच नोएडा की मुख्य कार्यपालक अधिकारी रितु माहेश्वरी ने शुक्रवार को शहर का दौरा किया और यह दौरे करीब एक दर्जन सेक्टरों में किए गए। इसी दौरान औद्योगिक और आवासीय इलाकों में जाकर हालात देखे। दौरा करते समय रितु माहेश्वरी को मौके पर तमाम गड़बड़ियां मिली। सड़कों के किनारे जंगल उगा मिला तो कहीं सफाई कर्मचारी नदारद मिले। नालों में कचरा भरा हुआ, कूड़े के ढेर सड़कों के किनारे पड़े दिखाई दिए। रितु माहेश्वरी ने इस सभी चीजों को देखते हुए एक्शन लिया और दो कंपनियों पर पाँच पाँच लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया। साथ ही प्राधिकरण के commercial industry, institutional, residential land और प्लानिंग डिपार्टमेंट के अफसरों को काम करने के निर्देश भी दिए। तीसरी खबर भी नोएडा से ही है। नोएडा ADCP का पदभार शक्ति अवस्थी ने पिछले एक महीने पहले ही संभाला है, लेकिन अपने पद को संभालते ही वह एक्शन मोड में नजर आए। इसी कड़ी में शनिवार देर रात पुलिस गश्ती और थाना 113 की चौकियों का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान चौकियों की डायरी, संतरी ड्यूटी, रनिंग रजिस्टर सहित पंजी का जांच किया। साथ ही थानेदार सहित पुलिसकर्मियों को अपराध, चोरी और शराब तस्करों पर सख्त कार्यवाही के निर्देश दिए गए। लेकिन ADCP के अचानक आधी रात के थाना जांच से पुलिस महकमों में हड़कंप मच गई है। अवस्थी ने street crime, fast moving crime और महिला संबंधी अपराध की रोकथाम के लिए रात के समय ज्यादा प्रभावी गश्त करने के निर्देश भी दिए। महिला सुरक्षा को लेकर भीड़भाड़ वाले इलाकों में हर समय सतर्क रहने की सलाह दी गई। इस दौरान थाना क्षेत्र में संदिग्ध वाहनों की चेकिंग की गई। चेकिंग के दौरान दो वाहनों को सीज किया गया और यातायात को लेकर वाहन चालकों को जागरूक भी किया गया। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए Akhand Bharat TV. धन्यवाद। ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।